नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में चुनावी प्रक्रिया, चुनाव वोटिंग जो है समाप्त हो गया है। अब आज और कल यानी कि दो दिन चर्चा का बाजार गर्म है। एग्जिट पोल में जो नतीजे आए हैं उस पर तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन फाइनल रिजल्ट जो 10 तारीख को आना है, 10 नवंबर को तय हो जाएगा कि Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री बनेंगे या फिर नीतीश कुमार ही मुख्यमंत्री की कुर्सी पर एक बार फिर से विराजेंगे। लेकिन इन सब के बीच जो एग्जिट पोल के नतीजे आए हैं उससे स्पष्ट हो गया है कि महागठबंधन की सरकार, महागठबंधन की स्पष्ट बढ़त मिलते दिख रही है। हालांकि फाइनल तो 10 तारीख को होगा, लेकिन इन सब के बीच Tejashwi Yadav की तरफ से या फिर आरजेडी की तरफ से यह अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार bihar में 15 सालों के बाद एक बार फिर से राजद की सरकार यानी कि महागठबंधन की सरकार बनने वाली है। राजद का चेहरा यानी कि Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। इस लिहाज से राजद जो है फूंक फूंक करके कदम रख रही है, क्योंकि Tejashwi Yadav अपनी हर चुनावी सभा में यह कहते हुए रहे कि वे 15 साल जो पहले वाली बात को भूल जाइए, अगर उनकी सरकार बनती है, एक bihar में एक युवा की सरकार बनती है, तो ऐसी स्थिति में सब समाज, सभी धर्म, सभी ऊंची नीच, ऊंची और नीची, मतलब जो भी जातियां हैं, जो भी वर्ग है, उन तमाम लोगों को हम साथ लेकर चलेंगे। राजद समावेशी विकास की बात करती है, हम सब, सब लोगों के विकास की बात करते हैं। इसी कड़ी में राजद की तरफ से एक चेतावनी पत्र जारी किया गया है। राजद की तरफ से यह कहा गया है कि 10 तारीख को यानी कि मतगणना के दिन, मतगणना के दिन आप तमाम राजद के जो कार्यकर्ता हैं, जो भी नतीजे आए उस पर पूरी तरीके से संयम बरतना है, यानी कि पूरे शांति से उसे स्वीकार करना है। अगर आपकी जीत भी होती है, आपके प्रत्याशी यानी कि राजद की सरकार बनते हुए भी दिखती है, बन रही होती है, उस स्थिति में भी आप किसी तरह की, की कोई परेशानी, कोई बाधा उत्पन्न नहीं करें। आप किसी तरह का कोई हर्ष फायरिंग, बेवजह की आतिशबाजी, सड़क को रोक करके मार्ग अवरुद्ध नहीं करें, लोगों को परेशानी में नहीं डालें। दरअसल आज यह नौबत क्यों आई? क्योंकि राजद का मानना है, राजद नेतृत्व को लगता है अंदर से कि कहीं ना कहीं Tejashwi Yadav जब की को बहुमत मिलेगा, Tejashwi Yadav सरकार बनाते हुए दिखेंगे, तो वैसी स्थिति में जो राजद के कार्यकर्ता हैं उसमें कुछ असामाजिक तत्व मिलकर के हमारी छवि को बदनाम कर सकते हैं, यानी कि बेवजह के पटाखा फोड़ सकते हैं, आतिशबाजी करेंगे, हर्ष फायरिंग भी कर सकते हैं, उसमें आकर के बेवजह का जुलूस निकालेंगे और उसमें रास्ता रोकेंगे, साथ ही विरोधियों को परेशान करेंगे।
जो व्यक्ति, जो नेता हार रहे हो, यानी कि बीजेपी और जेडीयू का कैंडिडेट अगर हार रहा हो तो उसके खिलाफ वो नारेबाजी करेंगे, उसको प्रताड़ित करने की कोशिश करेंगे। तो इसी डर से इसी डर से राजद की तरफ से स्पष्ट निर्देश दिया गया है अपने कार्यकर्ताओं को, जिलाध्यक्ष के माध्यम से यह मैसेज निचले स्तर तक पहुंचाया गया है कि किसी तरह की कोई बाधा उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। अगर आप करते हैं तो हम सख्त कार्रवाई करेंगे। Tejashwi Yadav की तरफ से यह बता दिया गया है अपने तमाम कार्यकर्ताओं को, जो तमाम नेता हैं, जिलाध्यक्ष हैं, अन्य संगठन के जो अन्य लोग हैं, उन तमाम लोगों को यह बता दिया गया है कि कतई हम इस तरह की हरकत जो है हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो दो ट्वीट के माध्यम से आरजेडी ने अपने कार्यकर्ताओं को, अपने नेताओं को चेताया है कि अगर आप कोई गड़बड़ करते हैं 10 तारीख को, यानी कि 10 नवंबर को रिजल्ट के दिन, तो हम बकसने वाले नहीं हैं। अगर bihar के लोगों को परेशान करिएगा, उन्हें रास्ता रोकिएगा, किसी तरह का व्यवधान उत्पन्न करिएगा, विरोधियों पर हमले करिएगा, हर्ष फायरिंग करिएगा, तो हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो देखिए दो ट्वीट है, राजद के सभी कार्यकर्ता स्मरण रखें, 10 नवंबर को चुनाव परिणाम कुछ भी हो उसे पूरे संयम, सादगी और शिष्टाचार से स्वीकारना है। अनुचित आतिशबाजी, हर्ष फायरिंग, प्रतिद्वंदियों अथवा उनके समर्थकों के साथ अशिष्ट व्यवहार इत्यादि किसी कीमत पर स्वीकार्य नहीं होगा। अगले ट्वीट में है, राजद के सभी कार्यकर्ता स्मरण रखें, 10 नवंबर को चुनाव परिणाम कुछ भी आ जाएं, आपकी राजनीति की परिधि अथवा केंद्र में, लक्ष्य अथवा मार्ग में केवल जन, जन सुविधा और जन उत्थान ही है और आगे भी रहेंगे। मतलब साफ है कि हम खुशी में हम किसी को परेशान नहीं करें। अगर हमारी जीत होती है तो यह जीत bihar की जीत है, इसमें किसी को टारगेट नहीं करना है। अगर विरोधी वहां से हारता है, यानी कि सत्ताधारी पार्टी जो जेडीयू बीजेपी है उसके कैंडिडेट अगर हारते हैं तो उनको लक्ष्य करके किसी तरह की कोई कमेंट नहीं करना है, किसी तरीके कोई हुल्लड़बाजी या फिर उन पर अपशब्द का प्रयोग नहीं करना है, बल्कि पूरी शिष्टता के साथ, पूरे शिष्टाचार के साथ पेश आना है। सड़कों पर अब, बेवजह की रैली या जुलूस नहीं निकालना है, रास्ता रोक करके हमें आवागमन को बाधित नहीं करना है। तो 10 तारीख से ठीक 2 दिन पहले आरजेडी की तरफ से, Tejashwi Yadav की तरफ से यह गाइडलाइन यह बताता है कि कहीं ना कहीं राजद नेतृत्व को लगता था कि जो 15 साल के बाद जब शासन आने की के दहलीज पर हम खड़े हैं, वैसी स्थिति में हमारे कार्यकर्ताओं के साथ कुछ असामाजिक तत्व मिल जाएंगे और हुड़दंग कर सकते हैं, तो वैसे लोगों पर नकेल कसने के लिए आज ही यह आदेश जारी कर दिया गया है। यह सख्त चेतावनी जारी की गई है। मकसद यही है कि पार्टी पर, Tejashwi Yadav पर किसी तरह का कोई दाग, कोई आंच नहीं आए। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।